दान के पिछले वीडियो में दान के बारे में बताया गया। आज का विषय है कि दान का रहस्य क्या है, दान के कारण क्या हैं, दान क्यों करना चाहिए, उनके अधिष्ठान क्या हैं, दान के अंग क्या हैं, कितने प्रकार का दान होता है, दान से क्या प्रतिफल मिलता है, दान के विनाश के क्या कारण हैं। ये जो दान का रहस्य है जो स्वयं भगवान नारायण ने नारद जी को बताया था और जिसको नारद जी से स्कंद पुराण के रचयिता भगवान कार्तिकेय को ज्ञान प्राप्त हुआ, जिन्होंने महर्षि भृगु को बताया, और वही जो नारायण ने एक महान भक्त धर्म वर्मा नामक राजा, जो सौराष्ट्र देश के राजा थे, बड़े धार्मिक और ईश्वर भक्त थे, वो धर्म के बारे में चर्चा करते रहते थे कि धर्म में ये श्रेष्ठ है, ईश्वर की भक्ति श्रेष्ठ है, या सत्य श्रेष्ठ है, दान श्रेष्ठ है, परोपकार श्रेष्ठ है। तो उनको दान का धर्म सबसे अच्छा लगा कि दान के द्वारा ईश्वर की प्राप्ति शीघ्र हो जाती है। लेकिन दान क्यों करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, किसको करना चाहिए, कब करना चाहिए, ये सब जो रहस्य है, ये जानने की इच्छा से वो बड़े-बड़े ऋषियों के पास उनके आश्रमों में गए, वहां अपनी जिज्ञासा रखी, लेकिन कोई भी ऋषि उनको संतुष्ट नहीं कर पाया कि दान करना चाहिए तो क्यों करना चाहिए। तब व्यथित होकर राजा ने भगवान विष्णु की तपस्या करना शुरू किया और कई वर्षों तक तपस्या करने के उपरांत जब आकाशवाणी हुई कि हे राजन, अपना प्रयोजन बताओ, तो राजा ने कहा कि मेरा एक प्रश्न है, उसका एक उत्तर चाहता हूं। ये जो दान है, दान का तत्व क्या है, दान का रहस्य क्या है, दान का, दान के कितने तत्व हैं और दान क्यों करना चाहिए इत्यादि उन्होंने क्वेश्चन किया। दान का तत्व पूछा तो भगवान ने एक श्लोक में उसके दान के तत्वों को एक श्लोक में आकाशवाणी द्वारा बता दिया। वो श्लोक श्री नारायण कहते हैं, कि द्वि हेतु खडाधिष्ठानम खड अंगम चा द्विपाकयुको चतुष्प्रकारम त्रिविधम त्रिनासम दानम मोच्यते। अर्थात दान के दो हेतु हैं, कारण हैं। दान क्यों करना चाहिए? उसके दो हेतु हैं। उसके दान के छह अधिष्ठान हैं, दान के छह अंग हैं और दान करने से दो प्रकार के फल मिलते हैं। दान चार प्रकार का होता है। दान के भेद तीन हैं तथा दान के विनाश के कारण भी तीन हैं। इस श्लोक में ये बताया गया। चूँकि राजा ने भगवान से दान के तत्व पूछे थे, उसकी व्याख्या नहीं पूछी। उस समय तो राजा अपने राज्य में वापस आ गए और दान का तत्व सबको बताया, लेकिन अब उस दान के तत्व की सही व्याख्या करने वाला कोई नहीं था। वो सभी ब्राह्मणों से, सभी ऋषियों से, सभी मंत्रियों से पूछते रहे, परंतु उसकी व्याख्या करने वाला कोई विद्वान नहीं मिला। यहाँ तक कि राजा ने सात लाख गाय और सात लाख स्वर्ण मुद्राएँ देने की घोषणा की, परंतु फिर भी कोई विद्वान इस श्लोक की व्याख्या नहीं कर पाया। नारायण भक्त ऋषि नारद अपने प्रभु नारायण की तपस्या करने के लिए कोई सुरक्षित धार्मिक जगह की खोज कर रहे थे। जब वो सौराष्ट्र से होकर आए निकले, वहाँ देखा कि वो राज्य सर्वथा धार्मिक और पवित्र तथा सुरक्षित है। अतः वो राजा से सुरक्षित भूमि एक आश्रम बनाने के लिए मांगने गए। राजा ने अपनी जब समस्या बताई तो जिससे नारद जी ने, देव ऋषि नारद ने, जो महान वैष्णव भक्त हैं, उन्होंने इस इस श्लोक की व्याख्या जो बताई, क्योंकि उनको श्री हरि पहले ही बता चुके थे, वो इस प्रकार है। दान के दो हेतु कारण हैं, श्रद्धा और शक्ति। श्रद्धा ही स्वर्ग और मोक्ष है, श्रद्धा ही धर्म है, अद्भुत तप है। अर्थात बिना श्रद्धा के दाता चाहे अपना सब कुछ दान कर दे, उसका कोई लाभ नहीं होगा। श्रद्धा तीन प्रकार की होती है, सात्विकी, देवताओं की पूजा करने वाले और ईश्वर की पूजा करने वाले लोगों की, राजसी जो यक्षों राक्षसों की पूजा करते हैं, तामसी जो भूत पिशाच प्रेतों की पूजा करते हैं। श्रद्धावान मनुष्य अपने न्यायोपार्जित धन का सत्पार्थ के सत्पात्र जो सुपात्र हो उसको जो दान करता है वो थोड़ा में ही भगवान प्रसन्न होते हैं।
शक्ति, दूसरा है शक्ति का तात्पर्य सामर्थ्य से है, अर्थात दान कुटुंब के भरण पोषण से जो अधिक हो वही दान करने योग्य होता है, उसी का दान दान का, करना चाहिए, उसी से वास्तविक धर्म लाभ होता है। इसके विपरीत करने पर धर्म अधर्म में परिवर्तित हो जाता है। धर्म के छह अधिष्ठान हैं। पहला, अगर किसी मनुष्य द्वारा किसी प्रयोजन की इच्छा के बिना केवल धर्म बुद्धि से श्रद्धा पूर्वक किसी सुपात्र व्यक्ति को या व्यक्तियों को दान करता है तो उसे धर्म दान कहते हैं। यह दान ही वास्तव में दान है जो परलोक में भी काम आता है और ईश्वर प्रसन्न होता है। दूसरा, जब किसी प्रयोजन स्वार्थ को दिल में रखकर किसी सुपात्र को दान करते हैं तो उसको अर्थ दान कहते हैं। यह दान सिर्फ इस लोक में ही फल देने वाला होता है। तीसरा, अगर कोई मनुष्य स्त्री समागम हेतु सुरापान के लिए, शिकार या जुए के लिए किसी अनाधिकारी को यत्न पूर्वक इकट्ठा किया हुआ दान में से जो कुछ वो दान कर देता है, जो धन में से जो कुछ दान कर देता है, उसे काम दान कहते हैं। चौथा, जो भरी सभा में याचकों के मांगने पर शर्म बस या लज्जा बस जो कुछ दान कर दे तो वो लज्जा दान कहा जाता है। कोई प्रिय कार्य सुनकर हर्षो उल्लास में जो कुछ दिया जाता है उसे हर्ष दान कहते हैं। जो कोई निंदा, अनर्थ, हिंसा निवारण हेतु या अनुपकारी लोगों को विवश होकर जो दान किया जाता है उसे भय दान कहते हैं। इस तरह से ये दान के छह अनुष्ठान हैं। दान के दान के छह अंग बताए हैं भगवान ने। एक उसमें कौन कौन सम्मिलित है? एक दाता है जो दान करता है, एक दूसरा प्रतिग्रहीता है जो दान लेता है। शुद्धि शुद्धि शुद्ध दान होना चाहिए, धर्म धर्मयुक्त वस्तु होनी चाहिए, देश और काल, समय, ये दान के छह अंग हैं। दाता निरोग धर्मात्मा, देने की इच्छा रखने वाला, व्यसन रहित, पवित्र तथा अनिंदनीय कर्म से आजीविका चलाने वाला होना चाहिए, तभी वो दान माना जाता है। प्रतिग्रहीता, प्रतिग्रहीता कौन है? जो कुलवान है, विद्वान है, व्यसन रहित है, जिसके आचार व्यवहार उज्जवल हैं, जीवन निर्वाह की वृत्ति भी शुद्ध है और सात्विक है, जो दयालु है, जितेंद्रीय है तथा योनि दोष से मुक्त है, वो ब्राह्मण दान का उत्तम पात्र माना गया है। सिर्फ ब्राह्मण कुल में पैदा हो गया तो उसको दान लेने का अधिकार नहीं है, उसके गुण भी देखने चाहिए कि ये ब्राह्मण क्या करता है, या या जिसको भी दान कर रहे हैं, किसी गरीब को दान कर रहे हैं तो वो क्या करेगा जा करके। अगर दान आपने दान कर दिया, किसी शराबी को दान कर दिया, वो जाकर के शराब पीता है, तो आपने दान जो किया वो पाप में कन्वर्ट हो जाता है, आप पाप कर रहे हैं।
फिर तीसरा है शुद्धि, अर्थात दाता याचकों को देखकर प्रसन्न चित्त होने वाला, उनके प्रति प्रेम और करुणा रखने वाला, उनका सत्कार करने वाला हो, तभी दान परिपूर्ण होता है। दाता का धन किसी दूसरे को सता के न लाया गया हो, शुद्ध हो, उसकी मेहनत से उपार्जित धन हो, तो वो शुद्ध शुद्ध दान कहा जाएगा। धर्मयुक्त देय वस्तु मतलब किसी धार्मिक उद्देश्य को लेकर जो वस्तु दान की जाती है उसे धर्मयुक्त वस्तु कहते हैं। पांचवा और छठा क्या है? देश और काल। जब का मतलब जिस देश या जगह पर, जिस समय पर उस वस्तु की ज्यादा उपयोगिता हो, वो दान उत्तम माना गया है। जैसे गर्मी में ठंडा पानी पीना देना, दान करना, सर्दी में गर्म कपड़े, बरसात में छाता, गर्मी में जूते, सर्दी में कम्बल, रजाई आदि दान के प्रतिफल दान के, तो ये ये दान के देश और काल ये माने गए हैं। श्री भगवान ने दान के दो प्रतिफल बताए हैं। दान के दो फल होते हैं, एक जो परलोक के लिए होता है और एक जो इस लोक के लिए होता है, वो दो प्रकार के फल होते हैं। दान दान के प्रकार, दान चार प्रकार के होते हैं। पहला, कुआँ बनवाना, बाग बगीचे लगाना, पोखर खुदवाना आदि सर्वोपयोगी कार्य कार्यों में धन को लगाना ध्रुव दान कहते हैं। दूसरा, प्रतिदिन दिए जाने वाले नित्य दान, जो कभी किसी को छोटा मोटा दान करते रहते, जो प्रति प्रतिदिन करते हैं, सुबह शाम जो दान करते हैं, उनको त्रिक दान कहा गया है। जो दान संतान, विजय, ऐश्वर्य, स्त्री और बल आदि के निमित्त या इच्छा पूर्ति करने हेतु दान करते हैं, उनको काम्य दान कहते हैं। चौथा होता है नैमित्तिक दान। नैमित्तिक दान तीन प्रकार के होते हैं। एक कलापेक्ष, काल, कालापेक्ष, जो संक्रांति और ग्रहण आदि में देते हैं उन्हें कालापेक्ष दान कहते हैं। क्रियापेक्ष, क्रियापेक्ष जो श्राद्ध आदि के लिए दान करते हैं उनको क्रियापेक्ष कहते हैं। और गुणापेक्ष, गुणापेक्ष दान जो गुणों के प्रतिफल में दिया जाता है, जैसे विद्या के प्रतिफल में गुरु को दान करते हैं, फीस देते हैं, तो वो गुणापेक्ष दान कहा जाएगा।
दान के तीन भेद बताए हैं, जिसमें से पहला है जो आठ वस्तुएँ हैं जो दान के रूप में दिए जाते हैं, उनको उत्तम दान कहते हैं। उनमें क्या है कि घर, मंदिर, विद्या, भूमि, गौ, कूप, कुआँ, प्राण और कन्यादान, ये आठ वस्तुओं को दान करने से दान करने वाले का, का दान को उत्तम दान कहा गया है। मध्यम दान अन्न, बागीचा, वस्त्र, स्वर्ण, अश्व, हाथी, वाहन आदि मध्यम दान कहे गए हैं। और तीसरा होता है कनिष्ठ दान। कनिष्ठ दान में जूता, छाता, बर्तन, दही, मधु, आसन, दीपक, काष्ठ और लकड़ी और पत्थर से बनी वस्तुओं आदि को दान को कनिष्ठ दान कहते हैं। अब अंतिम है दान के विनाशक तीन तत्व। अब ये तीन तत्व कौन है? पहला है कि पश्चाताप। अगर दानदाता दान करके पछताता है तो दान का फल तुरंत निष्फल हो जाता है और उसको दान का कुछ भी प्रतिफल नहीं मिलेगा, कोई भी उसका पूर्ण नहीं मिलता। दूसरा है अपात्रता। अगर दान किसी कुपात्र को या जो दान लेने के योग्य नहीं था और उसको दान दे दिया जाता है तो वो दान अपने आप नष्ट हो जाता है, उसका कोई भी प्रतिफल दाता को नहीं मिलता है। और तीसरा है दान का विनाशक तत्व अश्रद्धा। अगर कोई दान बिना श्रद्धा के दिया जाता है, न चाहते हुए किसी शर्म बस या किसी के कहने से या दिखावे के लिए अगर वो दान करता है और उसकी श्रद्धा नहीं है तो वो दान नष्ट हो जाता है, उस दान का कोई प्रतिफल नहीं मिलता है। तो नारद जी बोले कि हे राजन, परमात्मा ने आपको ये सात पदों में बंधा हुआ इस श्लोक के द्वारा जो दान का ये उत्तम रहस्य है, जो श्री नारायण विष्णु ने आपको बतलाया है, उसकी मैंने ये व्याख्या कर दी। अस्तु। राजा धर्म वर्मा बोले कि हे मुनिवर, आज मेरा जन्म सफल हुआ। दान निसंदेह परमात्मा को प्राप्त करने का एक साधन है, जिस पर चलकर महान राजा हरिश्चंद्र, महर्षि दधीची, कुंती पुत्र कर्ण, राजा शिवी, राजा मोरध्वज आदि ने साक्षात ईश्वर को प्राप्त किया। अतः दान करना श्रेष्ठ है, परंतु दान किसी सुपात्र को पूरी श्रद्धा से और अपनी सामर्थ्य के अनुसार अपने कुटुंब के भरण पोषण से अधिक होने पर ही दान करना चाहिए, अन्यथा नहीं। अस्तु। जय श्री कृष्ण, जय श्री राम, जय जय परशुराम। ओम श्री।